एक जून को विश्व दुग्ध दिवस, मिल्क डे मनाया जाता है। एफएओ खाद्य और कृषि संगठन के द्वारा वर्ष 2001 से इसको मनाने की शुरुआत हुई थी। आपको हम बता दें कि राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो भारत में मनाया जाता है 26 नवंबर को वर्गीज कुरियन, जो कि श्वेत क्रांति के जन्मदाता थे, भारत में जनक थे, उनके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स भी एक जून को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने 2012 से इस दिवस की स्थापना की थी। तीन जून को विश्व साइकिल डे, बाईसाइकिल दिवस के रूप में मनाया जाता है। साइकिल न सिर्फ हमारी स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए, स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए, संवर्धन के लिए बहुत ज़रूरी होता है, बहुत उपयोगी होता है। अगर आप डेली साइकिल चलाते हैं तो शुगर जैसे तमाम जो घातक बीमारियाँ उनसे आप दूर रह सकते हैं, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। दूसरा कि जो ऊर्जा में फालतू का जो हमारा ऊर्जा व्यय होता है, जैसे लोग कहीं भी जाएँगे, एक दुकान पे भी जाना होगा तो गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे, चले जाएँगे। अगर साइकिल से आना स्टार्ट कर दें तो ऊर्जा खपत में भी काफ़ी कमी होगी। तो दोनों दृष्टि से बहुत उपयोगी है। तो साइकिल के महत्व को चिन्हित करने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा 2018 से विश्व साइकिल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसको संयुक्त राष्ट्र महासभा की भी मान्यता मिली हुई है। चार जून को आक्रामकता के शिकार बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। पाँच जून को बहुत महत्वपूर्ण दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस, पर्यावरण दिवस, एनवायरनमेंट डे है। 1973 से प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा यह दिवस मनाया जाता है। पाँच जून 1972 को दरअसल स्टॉकहोम, स्वीडन की राजधानी में पहला मानव पर्यावरण सम्मेलन होता है। पर्यावरण पर चिंता व्यक्त करने के लिए पूरा विश्व इकट्ठा होता है। जब यहीं पर पहले ही दिन संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम की स्थापना होती है, जिसका मुख्यालय नैरोबी में है, केन्या में है। इसी उपलक्ष्य में पाँच जून को अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस के रूप में चिन्हित किया जाता है। पिछले वर्ष की जो थीम थी वो थी सॉल्यूशंस टू प्लास्टिक पॉल्यूशन। इस बार की जो थीम है 2024 की वह है land restoration, desertification and drought resilience, भूमि बहाली, मरुस्थलीकरण व सूखा लचीलापन इस बार की थीम है। नारा है हमारी भूमि आवर अर्थ, इसके तहत ही इस थीम को अपनाया गया है। इस बार का जो मेजबान राष्ट्र है, आपको बता दें, प्रतिवर्ष पर्यावरण दिवस मनाने के लिए किसी राष्ट्र को मेजबान राष्ट्र बनाया जाता है। वर्ष 2024 के लिए जो मेजबान राष्ट्र है वह है सऊदी अरब, अर्थात पर्यावरण दिवस उत्सव मनाने की जो अगुवाई कर रहा है इस बार, वो सऊदी अरब कर रहा है।
अठारहवें लोकसभा चुनाव परिणाम हाल ही में आ गए हैं। पाँच में से 542 सीटों के परिणाम आए। एक सीट चूँकि पहले ही घोषित हो चुकी थी, निर्विरोध वहाँ पर सूरत सीट से मुकेश दयाल, दलाल नाम है, बीजेपी के उम्मीदवार हैं, ये विजयी घोषित हो चुके थे। इन परिणामों में जो एनडीए गठबंधन है, जिसको कि बीजेपी लीड कर रही है, बीजेपी अग्रणी है उसमें, दो सौ बानवे सीटें प्राप्त हुई। इस तरीके से गठबंधन को यहाँ पर बहुमत प्राप्त हुआ। दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए होती हैं, दो सौ बानवे सीटें मिली। वहीं India गठबंधन को, जो India अलायंस था, इसको दो सौ चौंतीस सीटें प्राप्त हुई और यह बहुमत से दूर रहा। एनडीए में बीजेपी को सर्वाधिक सीटें 240 और ये सिंगल लार्जेस्ट पार्टी भी थी देश में। टीडीपी को तेलुगु देशम पार्टी आंध्र प्रदेश को 16 और जेडीयू को 12, ये टॉप थ्री हैं एनडीए में। वहीं India अलायंस में कांग्रेस को निन्यानवे सीटें, सपा को सैंतीस और टीएमसी जो कि ममता बनर्जी की पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस, उनतीस सीटें प्राप्त हुई। टॉप थ्री पार्टी जो सबसे ज़्यादा जिसको सीटें मिली, पहले स्थान पे बीजेपी रही 240 सीटें, दूसरे स्थान पे कांग्रेस रही निन्यानवे सीटें और तीसरे स्थान पे सपा है सैंतीस सीटें। ध्यातव्य है कि इस बार किसी सिंगल पार्टी को बहुमत नहीं हासिल हुआ, अर्थात बीजेपी अकेले दम पर बहुमत नहीं हासिल कर पाई। रिकॉर्ड जो बने हैं इस बार, पहला कि चौंसठ दशमलव दो करोड़ मतदाता थे इस बार के चुनाव में, जो कि पूरे विश्व का एक रिकॉर्ड है। विश्व में सर्वाधिक संख्या रही 642 मिलियन, अर्थात चौंसठ दशमलव दो करोड़ मतदाता थे। रिकॉर्ड इकतीस दशमलव दो करोड़ महिलाएँ थी, जिसमें 312 मिलियन महिलाएँ थी। वहीं नरेंद्र modi ने रिकॉर्ड बनाया, अभी लगातार तीसरी बार पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद दूसरे ये प्रधानमंत्री बनेंगे जो तीसरी बार लगातार गवर्नमेंट में आ रहे हैं, तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री बनेंगे। इनकी जो अलायंस है उन्होंने बहुमत प्राप्त किया है। इंदौर में दो रिकॉर्ड बने। पहला बीजेपी उम्मीदवार शंकर लालवानी रिकॉर्ड ग्यारह लाख पचहत्तर हजार मतों से जीते अपने निकटतम प्रतिद्वंदी से। ये इस लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा अंतर रहा जीत का। वहीं नोटा दूसरे नंबर पे रहा, अर्थात जो नन ऑफ the above option होता है, इस पर दूसरे सर्वाधिक मात्रा में वोट किए गए। अब तक के सबसे ज्यादा मत दो लाख अठारह हजार छह सौ चौहत्तर नोटा को ही प्राप्त हुए, अर्थात अभी तक का नोटा का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है ये। नोटा ने इतने मत कभी प्राप्त नहीं किए थे। इसके बाद जो, इसके पहले जो रिकॉर्ड था वो बिहार का किसी लोकसभा सीट का था, लगभग पचास हजार के आसपास का था। तो इकट्ठे दो लाख। और इसका कारण आपको बता दें, क्योंकि कांग्रेस उम्मीदवार ने ठीक चुनाव के पहले अपना नाम वापस ले लिया था और बीजेपी में शामिल हो गया था। तो इसके बाद कांग्रेसियों ने क्या किया कि नोटा का प्रचार किया और नोटा पे ही इसीलिए इतने मत डाले गए हैं। राज्य विधानसभा चुनाव भी साथ साथ आयोजित हुए थे। चार विधानसभाओं चुनाव के रिज़ल्ट भी आए। उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। उड़ीसा में एक सीटें थी। भारतीय जनता पार्टी को पहली बार इस राज्य में पूर्ण बहुमत मिली। अठहत्तर सीटें प्राप्त हुई। बीजू जनता दल को इक्यावन और नवीन पटनायक हार गए इस बार। कांग्रेस को चौदह सीटें मिली। आंध्र प्रदेश में 175 विधानसभा सीटें हैं, जिसमें एनडीए को पूर्ण बहुमत मिला। वहाँ पर एनडीए लड़ रही थी, जिसमें तेलुगु देशम पार्टी को 135 सीटें, अब चंद्रबाबू नायडू यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनेंगे। जनसेना पार्टी 21 और बीजेपी को 8 सीटें मिली। अरुणाचल प्रदेश में 60 सीटें थी विधानसभा की, बीजेपी को बहुमत प्राप्त हुआ, छियालीस सीटें मिली। सिक्किम में 32 सीटें थी, जिसमें एसकेएम सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा को 31 सीटें प्राप्त हुई। नीदरलैंड वर्ष 2023-24 में भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य देश बन गया है। पहले स्थान पे अमेरिका है, दूसरे पे संयुक्त अरब अमीरात है। तो भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य देश कौन बन गया? नीदरलैंड 2023-24 के वर्ष में। कासा क्या है? कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, दक्षिण कोरिया द्वारा अपनी इस राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी की स्थापना की गई है। इसका मुख्यालय साचोन नामक शहर में रहेगा। अभ्यास जिसमें भारत भाग लेने जा रहा है इस महीने, एक तो अलास्का 31 मई को जो कि संपन्न हुआ है। अलास्का अमेरिका में वायु सैन्य अभ्यास रेड फ्लैग जो कि बहुराष्ट्रीय अभ्यास है। वहीं हवाई द्वीप जो कि अमेरिका का द्वीप है, इसमें रिम पैक नौसैनिक अभ्यास जो कि बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, वो जून से अगस्त तक चलेगा, उसमें भी भारतीय सेना भाग ले रही है। पीवी सिंधु भारतीय महिला बैडमिंटन प्लेयर हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा तंबाकू नियंत्रण के लिए इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। न्यू ऑरलियंस जो कि ह्यूस्टन अमेरिका में स्थित है, दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय वैश्विक शिक्षा कार्यक्रम छिहत्तरवां N A F S A 2024 सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें भारत भी एक प्रतिनिधि के रूप में शामिल हुआ। क्लाउडिया शीनबाम मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी है। क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का तेरहवां देश है। इसकी मुद्रा मैक्सिकन पेसो है। यह उत्तर अमेरिका महाद्वीप का एक देश है।
निमहांस जो काफ़ी चर्चा में रहता है, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान पूछता भी है इसका मुख्यालय कहाँ है तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा वर्ष 2024 के लिए इसे स्वास्थ्य संवर्धन के लिए नेल्सन मंडेला पुरस्कार प्रदान किया गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इस पुरस्कार की शुरुआत WHO ने 2019 में की थी। टेस्ट एटलस नामक एक संस्था के द्वारा विश्व के 50 सर्वोत्तम पोर्क व्यंजनों की सूची जारी की गई है। इसमें सर्वश्रेष्ठ जो पोर्क व्यंजन है विश्व का, वो कोलंबिया का लेकोना है। इसके अलावा पर्निल जो कि प्यूर्टो रिको का है और ग्रिगांस जो कि मैक्सिको का है। भारत की तरफ से जो सर्वश्रेष्ठ व्यंजन रहा वो रहा विंदालू, जो कि गोवा में कोंकणी लोगों का एक फेवरेट व्यंजन है। चौदहवें स्थान पे इन 50 सर्वोच्च पोर्क व्यंजनों की सूची में इसको स्थान प्राप्त हुआ। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।